जाति की गिनती, जनगणना में जाति की गिनती हो और उसके बाद आंकड़े देश के सामने आए, पता लगे किस जाति के कितने लोग, किसकी कितनी हिस्सेदारी है भारत की जनसंख्या में। ये एक बड़ा राजनीतिक विषय और भारतीय जनता पार्टी को छोड़ दें तो लगभग फिर सभी दल, भाजपा के साथी दल भी जो कुछ है एनडीए में, वो भी, विपक्ष तो पूरा ही जातिगत जनगणना की मांग कर रहा है। जैसे भाजपा के साथ में लोजपा है, चिराग पासवान की पार्टी, लेकिन वो जातिगत जनगणना के पक्ष में है। जीतन राम मांझी है भाजपा के साथ में, लेकिन जातिगत जनगणना के पक्ष में है। और विपक्ष तो है ही। भाजपा अभी अपने पत्ते नहीं खोलना चाह रही थी, हालांकि वो इसके पक्ष में नहीं है, ऐसा भी कोई नहीं बोल रहा बड़ा नेता। कंगना रनाउत ने ऐसा कुछ बोल दिया था तो उस पर बाबेला मच गया और कंगना रनाउत की बात को खारिज करना पड़ा भाजपा नेतृत्व को तत्काल, क्योंकि जात का मामला ही इतना सेंसिटिव है। और अब राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने अपने वार्षिक समन्वय बैठक के मंच से इस बात की घोषणा कर दी, इस बात को दोहरा दिया कि हाँ, सरकार को योजनाओं के लिए, शासन के में सुविधा के लिए आंकड़ों की जरूरत होती है, संख्या की जरूरत होती है, इसलिए जातिगत जनगणना में कोई बुराई नहीं, जातिगत जनगणना होनी चाहिए। ये एक बड़ी घोषणा है। हालांकि इसके साथ में rss एक राइडर लगा रहा है, लेकिन इस जातिगत जनगणना के आंकड़ों का इस्तेमाल राजनीति में नहीं होना चाहिए, चुनावी लाभ के लिए नहीं होना चाहिए। ठीक बात है, ये वैसी बात है, प्राणियों में सद्भाव हो, धर्म की जय हो, अधर्म का नाश हो, लेकिन आंकड़ा आ जाए तो कौन रोक सकता है कि उसका प्रयोग कैसे होगा और कैसे नहीं होगा। सबकी अपनी अपनी मर्जी, अपनी अपनी स्वतंत्रता। आंकड़े का उपयोग कोई कैसे करे? सरकार है, सरकार योजनाओं के लिए करे, जो सरकार में नहीं है वो सरकार में आने के लिए करेंगे आंकड़ों का उपयोग।
जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी। लेकिन संघ ने इस बात को स्वीकार कर लिया कि हां, जातिगत जनगणना होनी चाहिए। क्या ये भारतीय जनता पार्टी के लिए भी एक संदेश है, क्योंकि मंच से, माइक से आया है कि जातिगत जनगणना की तैयारी करिए? और कुछ संकेत पहले से भी मिल रहे हैं कि भाजपा के भीतर भी जो उसका शिखर नेतृत्व है वो इस बात की संभावनाओं को टटोल रहा है कि अगर जातिगत जनगणना करानी ही पड़ी तो फिर कैसे कराएं और क्या उसके लिए श्रेय ताकि भाजपा को मिले, उसके लिए क्या राजनीतिक व्यवस्था की जाए। और संकेत ये मिल रहे हैं कि उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव से पहले जातिगत जनगणना का मामला सरकार हिट कर देगी। अब उसको संघ से और बल मिल गया। 2024 के लोकसभा चुनाव ने संघ और भाजपा की चिंतन धारा को भी हिलाया डुलाया है। उनको भी लग रहा है कि नहीं, कुछ चीजें बदलनी होंगी। उसमें पेंशन है, उसमें जातिगत जनगणना है, ये सब चीजें हैं जिनको आपको 27 से लोग उत्तर प्रदेश के लोक विधानसभा चुनाव से पहले दुरुस्त करना होगा। और 29 से पहले तो ये जितने भी विवादित विषय हैं जिन पर राजनीति में दंगल है, उन सब विषयों पर भारतीय जनता पार्टी को कोई ना कोई कदम उठाना पड़ेगा। और जातिगत जनगणना एक ऐसा विषय है जो सब मतलब उसकी खिलाफत कर पाना किसी भी राजनीतिक दल के लिए संभव नहीं है। और सामान्य रूप से आप देखिए तो जाति की गिनती हो जाए इसमें खराबी भी कुछ नहीं। जब सारी अर्थव्यवस्था जाति के आधार पर है, समाज में जाति है, राजनीति में जाति है, मुख्यमंत्री, मंत्री, पार्टी अध्यक्ष, महामंत्री, पदाधिकारी, सांसद, विधायकों के टिकट, पार्षदों के टिकट, ये सब काम जाति के आधार पर हो रहा है, तो जाति की गिनती हो जाने में क्या समस्या है? अब मुझे लग रहा है कि वो समय नजदीक आ रहा है धीरे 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 कि जब देश जातिगत जनगणना के ओर बढ़ेगा। 26 में जनगणना होनी है और 26 तक हो जानी है। और एक चीज और भी है कि अंग्रेजों ने जातिगत जनगणना कराई थी 1931 में। उसके बाद से 2011 में मनमोहन सिंह की सरकार ने जातियों की गिनती तो कराई, लेकिन आंकड़े सार्वजनिक नहीं किए। तो अब क्या वो समय आ रहा है और उस आते हुए समय की आहट संघ ने सुनी और इसलिए उसने ऐलान किया कि हाँ, जातिगत जनगणना होनी चाहिए। हमारे साथियों ने इस पर एक रिपोर्ट तैयार की, उस रिपोर्ट को देखिए, फिर मेहमानों से परिचय कराया, फिर बहस में चलते हैं।
जातीय जनगणना को लेकर जारी सियासी जोर आजमाइश के बीच संघ वाले खेमे से आए बयान ने भी अब इस मुद्दे पर खलबली मचा दी है। जातीय जनगणना को लेकर अपने जज्बातों पर संघ ने साफ कर दिया कि जनगणना तो होनी चाहिए, लेकिन चुनावी फायदे के लिए नहीं, जातियों के उत्थान के लिए।
नहीं, मैं already I have told about you that it's a very sensitive issue and we are concerned about the unity and integrity in the society. So you must aware about our Pancha Parivartan initiative, where one of the 5 points is Samarasta, social harmony. And so that is taken very seriously in our centenary year. We will take up it at the mass level, and it will be more inclusive, I mean, then different organizations and then different religious, social organizations, different community leaders. So it will be all inclusive, the initiative of Samarasta Social Harmony.
Kerala में चल रही समन्वय बैठक के पहले दिन मीडिया के माइकों पर संघ ने अपना इरादा जता दिया। संघ की ओर से कहा गया कि जातीय जनगणना एक बेहद संवेदनशील मुद्दा है, जिससे सामाजिक एकता और अखंडता को खतरा है। वहीं संघ के इस बयान के बाद सभी की निगाहें बीजेपी पर जा थमी, क्योंकि बीजेपी भी इस मामले में बेहद संभल कर कदम रख रही है।
हमारा काम 5% 10% आबादी की मदद करने का नहीं है, वो सरकार का काम हो ही नहीं सकता।
और उसके लिए हमें इंफॉर्मेशन चाहिए। 21वीं सदी है, हमें डेटा चाहिए, डेटा है ही नहीं। आप नोट कीजिए, मैंने दो चीजें कही हैं। मैंने कहा है कि जाति जनगणना, social economic census, institutional census हम कराएंगे, और 50% का जो बैरियर है जिसको हम एक्सेप्ट नहीं करते, फ्रैंकली बोलूं तो, इसको उड़ा के फेंकेंगे। ये दो चीजें।
विपक्षी खेमा तो लगातार जातीय जनगणना के मुद्दे पर शोर कर ही रहा है। संसद से लेकर सड़क तक हर मंच और माइक पर कोई ना कोई नेता जातीय जनगणना को लेकर मुखर दिख रहा है। कांग्रेस खेमे से राहुल गांधी जातीय जनगणना को अपनी रणनीति का बड़ा हथियार बनाते दिख रहे हैं। वहीं सपा सुप्रीमो akhilesh yadav भी भागीदारी और हिस्सेदारी की बात करते दिखे हैं। वहीं अब संघ के बयान के बाद एक बार फिर घमासान बढ़ता दिख रहा है। संघ के इस बयान पर कांग्रेस की ओर से कहा गया, rss ने जातिगत जनगणना का खुलकर विरोध कर दिया है। rss का कहना है, जातिगत जनगणना समाज के लिए सही नहीं है। इस बयान से साफ है कि बीजेपी और rss जातिगत जनगणना नहीं कराना चाहते। वे दलितों, पिछड़ों और आदिवासियों को उनका हक नहीं देना चाहते। लेकिन लिखकर रख लीजिए, जातिगत जनगणना होगी और कांग्रेस ये कराएगी। बहरहाल, जातीय जनगणना के जिस मुद्दे पर विपक्ष देश भर में माहौल बना रहा है, तो वहीं बीजेपी फूंक फूंक कर कदम रखती दिख रही है। वहीं ऐसे में अब संघ की दो टूक पर सवाल यही है कि संघ ने जो दिया है बयान, उससे किसे नफा और किसे नुकसान? क्या विपक्ष के मुद्दे की कुंद होगी धार या जातीय जनगणना बनेगा अब बड़ा मुद्दा?
राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने इस बात के लिए एक बड़ा दरवाजा खुला रखा कि जातिगत जनगणना होनी चाहिए ताकि शासन के पास पर्याप्त संख्या में आंकड़े उपलब्ध हो। संघ का सारा जो कुछ किंतु परंतु है वो इस आशय पर है कि उस जाति के आंकड़े जो हैं वो राजनीतिक मंचों पर इस्तेमाल नहीं हो, खासतौर पर चुनावी लाभ हानि के लिए। इतनी सी बात है। जातिगत जनगणना के खिलाफ संघ है ऐसा नहीं, कांग्रेस जो वक्तव्य दे रही है, मैं उस वक्तव्य को अभी देख रहा था, उससे मुझे सवाल पैदा हुआ कि संघ ने ये तो कहा ही नहीं कि जनगणना, जातिगत जनगणना नहीं होनी चाहिए। मेहमानों साहब का परिचय करा दें। रत्नाकर सिंह हैं, भारतीय जनता पार्टी के नेता, रत्नाकर जी का स्वागत है। अशोक यादव जी हैं, समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता, अशोक जी का स्वागत है। केबी त्रिपाठी साहब हैं, कांग्रेस के प्रवक्ता, त्रिपाठी जी का स्वागत है। सुजाता पांडे जी है, राजनीतिक विश्लेषक, सुजाता जी का स्वागत। सुजाता जी आपके पास आऊंगा, फिर राजनीतिक लोगों के पास चलूंगा। जो हमने संघ को कहते सुना आज समन्वय समिति की बैठक के मंच से, वो ये कि कई बार ऐसी स्थिति होती है जब शासन के पास आंकड़े होने चाहिए तो उस दृष्टि से जातिगत जनगणना होनी चाहिए, लेकिन उसके जो आंकड़े आए उनका राजनीतिक उपयोग नहीं होना चाहिए। ये एक बिंदु संघ ने दिया है। इसका क्या अर्थ निकलेगा, निकालें एक, और क्या ये मानकर चले कि जातिगत जनगणना हो सकती है या होनी चाहिए? संघ का ये कहना भाजपा के लिए भी एक सिग्नल है, संकेत है।
अमिताभ जी, जिस तरह से संघ ने अपने वक्तव्य को रखा है, मुझे लगता है कि ये संघ की एक शैली है और उस तरह से काम करते हैं। उन्हें पता है कि सरकार को अगर किसी जाति का विकास करना है या देखना है कि कौन सी जातियां वंचित रह गई हैं, अगर सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर आया था उससे भी अगर जोड़ के देखें, रोहिणी कमीशन की रिपोर्ट से भी जोड़ के देखें, तो उसमें ये बातें आती हैं कि कुछ ऐसी जातियां हैं कि 50 साल के रिजर्वेशन, 75 साल से ज्यादा के रिजर्वेशन के बावजूद कुछ ऐसी जातियां हैं जो कि अभी तक वंचित हैं, जिनको रिजर्वेशन का लाभ बिल्कुल नहीं मिला हुआ है, तो उनको भी कैसे मुख्य धारा में लाया जाए। मुझे लगता है कि ये सारा चीज उसके संदर्भ में कहा गया कि सरकार के पास में डेटा होना चाहिए, क्योंकि जब भी डेटा होगा तभी आप कह पाएंगे कि ओबीसी को क्या मिला, एससी एसटी को क्या मिला और किनको और जिनको मिलना चाहिए था उनको क्यों नहीं मिला और किस तरह से मुख्य धारा में जोड़ा जाए। क्योंकि अगर ये नहीं होगा तो फिर वही बात हो जाएगी जो बिहार में हुआ, जातीय जनगणना का सर्वेक्षण हुआ और सर्वेक्षण होने के बावजूद भी बिहार का ना बेरोजगारी में बिहार को कुछ फायदा हुआ, ना वहां पे शैक्षिक संस्थानों में कोई फायदा दिखा, ना ही वहां के हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर में कुछ फायदा दिखा, और ना ही जो वहां की गरीबी, भुखमरी और जो माल न्यूट्रिशन की समस्या है या फिर जो पलायन की समस्या है उसमें कहीं भी दिखा। तो संघ यही कहना चाहता है कि अगर सरकार को जरूरी है, अगर लगता है कि जातीय जनगणना होनी चाहिए तो करवाइए, उसके डेटा को इस्तेमाल करने के लिए राजनीतिकरण नहीं होना चाहिए, उसका एक मैप होना चाहिए कि किस तरह से हम इस डेटा को इस्तेमाल करेंगे। वरना कर्नाटका में आप देख लीजिए जातीय जनगणना हुई, कांग्रेस की सरकार ने करवाई, कभी डेटा पब्लिश ही नहीं हुए।
जी
तो उस जी
मैं त्रिपाठी जी आपके पास आऊंगा कि कांग्रेस ने ये अभिप्राय कैसे निकाला कि संघ ने जातिगत जनगणना का विरोध किया। ये कांग्रेस ने जो कंक्लूजन निकाला है ये कहाँ से निकाला और क्यों निकाला, ये मेरा प्रश्न है। उससे पहले जो सुजाता जी करी उस पर मुझे एक बात समझ में, मेरी समझ ये कहती है देश में कितनी जातियां हैं और उनकी कितनी कितनी संख्या है उन जातियों के अधीन आने वाले लोगों की, इसका आंकड़ा सार्वजनिक हो जाने में ऐसा नहीं है कि गंगा जो है वो गंगोत्री की बजाय गंगा सागर से ऊपर पहाड़ पर चढ़ने लगेगी। ये नेताओं का ड्रामा है, इससे क्या फर्क पड़ेगा? गांव में सब लोग जानते हैं कितने घर किसके, गांव में गोली चल रही है क्या? ये फर्जी बातें हैं। ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, हिमालय हिलने लगेगा, भूकंप आ जाएगा, प्रकंप आ जाएगा, ये सब मूर्खतापूर्ण प्रलाप है। इसका क्या मतलब है? गांव में सब जानते हैं, किसी से पूछ लीजिए कितने घर किसके, वहां तो जातिगत जनगणना लोगों के ज़हन में, फिर भी सब साथ रह रहे हैं। ये कोई बहुत गुप्त तांत्रिक विधि थोड़ी ना जातिगत जनगणना। बोले ना करा लेंगे, लेकिन पीछे वाली जेब में रखना, ऊपर बटन बंद रखना है, दिखे ना किसी को। नहीं भाई, पता लग जाए तो क्या समस्या है, लगना भी चाहिए। 2024 के भारत में ऊंट की चोरी नेहुरे नेहुरे, कोई जेब में रख के ऊंट ले जाता है, ले जा सकता है। और जो ऐसा सोच रहा है कि हम जेब में रख के ऊंट ले जाएंगे, मुझे लगता है फिर उसकी बुद्धि को प्रणाम करना चाहिए। ऊंट जाएगा तो सड़क से ही में जाएगा, जनगणना होगी तो सबको पता लगेगा कौन कहाँ खड़ा है। त्रिपाठी जी, लेकिन आपसे मूल सवाल मेरा ये कि आपकी पार्टी ने ये कैसे नतीजा निकाल लिया कि संघ ने कहा कि जातिगत जनगणना नहीं होनी चाहिए, ये हम उसके विरोध में हैं। ये rss ने जातिगत जनगणना का खुलकर विरोध कर दिया, ये आपने नतीजा कहां से निकाला? आपने कोई अलग चीज सुनी जो हम लोग नहीं सुन पाए देश ने?
अमिताभ जी, सबसे पहले तो आज 2024 के भारत में जो आप कह रहे हैं, आज के समय में सबको राहुल गांधी का शुक्रगुजार होना चाहिए कि जो मुद्दा उन्होंने 2024 के चुनाव में ताकत के साथ उठाया, आज वो सभी के लिए बहस का मुद्दा है।
जी
इसका मतलब आज भारत की राजनीति के जननायक और उसका दिशा देने का काम राहुल गांधी कर रहे हैं। संघ जो भारतीय जनता पार्टी की मातृ संस्था के रूप में आता है, वो निश्चित तौर पर भारतीय जनता पार्टी और इस अताताई अहंकारी भारतीय जनता पार्टी की सरकार को बचाने की ढाल का काम करता है। संघ ये चाहता है कि इस मुद्दे को उठाकर और अपना श्रेय लेकर, अपना टैग लगाकर इसकी हवा निकाल दी जाए। इसलिए rss की ये साजिश है। rss कभी भी इस देश में वंचितों के हितों के लिए उनके पक्ष में खड़े होकर बात नहीं कर सकती है। वो तो एक सिर्फ राजनीतिक एजेंडा सेट करती है जिसमें कुछ पूंजीपति आए और अपनी सरकार चलाएं और इस देश के जो संसाधन हैं उनसे जिनकी सबसे ज्यादा जरूरत है उनके हक को समाप्त करें। तो ये rss की जो चाल है, जो
नहीं नहीं त्रिपाठी जी, बाकी आपने जितने आपने खरी खोटी सुनानी थी मैंने उतना ही टोका, और दो चार कड़े शब्द इस्तेमाल करना चाहते कर लीजिए। मेरा प्रश्न अनुत्तरित रह गया। आज जो संघ ने कहा केरल में, उसको आपने अलग सुना, मैंने अलग सुना। क्या आपने पहली लाइन क्या लिखी?
rss ने खुला विरोध कर दिया जातिगत जनगणना का। मैं ये समझ रहा हूं, ये ज्ञान कहां से पाए?
जी मैं बता रहा अमिताभ जी, दरअसल ये मुद्दा आज पूरा देश बड़ी उम्मीद से देख रहा है कांग्रेस की ओर, इंडिया गठबंधन की ओर, राहुल जी की ओर कि जाति जनगणना होने वाली है।
जी
लेकिन चूंकि rss को पता है कि बीजेपी को इससे नुकसान हो रहा है, इसलिए इस एजेंडे को कमजोर करने के लिए वो इस मुद्दे को उठा रहे हैं। आज तक rss ने जाति जनगणना पर क्या
नहीं त्रिपाठी जी, मैंने क्या पूछा, आप गलत जवाब दे रहे हैं। मैंने फिर निवेदन किया था आज की मैं ये कहां संघ ने कहा कि हम जातिगत जनगणना के विरुद्ध है, ऐसा बोला क्या? नहीं बोला तो आपने ट्वीट क्यों खड़का दिया?
मैं ये बता तो रहा अमिताभ, मुद्दे को खत्म करने के लिए अपना टैग लगाने की कोशिश।
गजब बात कर रहे हो।
जाति जनगणना का मुद्दा कांग्रेस का है, रहेगा और कांग्रेस कहा कि हम कराएंगे।
ठीक ठीक, भाई रुकना होगा त्रिपाठी जी, रुकना होगा, रुकना होगा। कांग्रेस को अगर, ठीक है त्रिपाठी जी, कांग्रेस को अगर गलत फहमी है, आप जननायक, लोकनायक, परम नायक चाहे जो बताओ राहुल गांधी को, आपकी मर्जी, लेकिन ये कैसे हो सकता है कि दूसरा उस मुद्दे पर नहीं बोलेगा? बोले टैग लगाना, टैग लगाना क्या होता भैया? इस देश में सबको अधिकार है, ननकू भी बोलेगा जनगणना पर और रफीक भी बोलेगा। कोई कांग्रेस ने ट्रेडमार्क पेटेंट करा लिया क्या? बोले जनगणना पर लोकनायक, जननायक, महानायक बोलेंगे, और जो सब्जी बेच रहा है वो नहीं बोलेगा ना। भाई मेरा प्रणाम, ऐसे नहीं चल सकता देश। सब बोलेंगे और सबकी सुनी जाएगी। कांग्रेस, त्रिपाठी जी बिल्कुल कांग्रेस को श्रेय पर श्रेय दिए जा रहे हैं। मुझे 6 सितंबर 1990 की लोकसभा का वो सत्र याद आता है। मैं उस सत्र में एक पत्रकार के नाते, शुरुआती दौर के पत्रकार के नाते वहां मौजूद था। विश्वनाथ प्रताप सिंह मंडल कमीशन की सिफारिशें लागू करने का प्रस्ताव लेकर आए थे और राजीव गांधी जी मेरे ख्याल 2-2.5 घंटे बोले थे लगातार, और उनने वहां बखिया उधेड़ दी थी मंडल की, विश्वनाथ प्रताप की, और उन्होंने कहा था ये देश को तोड़ने और बांटने की साजिश कर रहे हैं राजा साहिब। उनका शब्द था, वो उच्चारण था राजा साहिब क्या। उन्होंने कहा हम इसका समर्थन नहीं कर सकते मंडल का। बोलो सियावर रामचंद्र की जय। अब पिताजी ऐसा कह रहे, बेटा ये कह रहा, समझ ही नहीं आ रहा। इंदिरा, और उससे पहले 15 अगस्त 1983 में इंदिरा जी ने क्या कहा था लाल किला पे कि इस देश की सबसे बड़ी बीमारी है जात, मैं चाहती हूं जात निरपेक्ष समाज बने। और राजीव जी जब बोलना शुरू किए थे ना त्रिपाठी जी, तो उन्होंने मालूम कहां से बात शुरू की थी? उन्होंने ऑनरेबल स्पीकर सर ये सब तो करने के बाद अंग्रेजी में बोले थे, उन्होंने एक अपना पार्टी का नारा कोट किया था, जात पर ना पात पर, इंदिरा जी की बात पर, मोहर लगेगी हाथ पर। राजीव गांधी क्या। अब आप सब लोग गंगा जल हाथ में लियो करें ना, सुबह जात, शाम जात, रात में जात, जाति जात, महानायक, लोकनायक, जननायक।
तब फिर राजीव गांधी को क्या बताएंगे और इंदिरा जी को क्या बताएंगे, जब सब इनको ही बता दिया आपने? और फिर जवाहरलाल जी के लिए क्या विशेषण इस्तेमाल होगा? नहीं, जब लोकनायक, जननायक, महानायक तो यही हो गए, फिर जवाहरलाल जी को क्या कहें? उनको गुड्डू पप्पू की श्रेणी में रख दें क्या? नहीं ना। इसलिए मैं कहता हूं जब घर में ज्यादा बड़े बूढ़े हो तो उनके भी ध्यान रखो, सब इन्हीं को बता दोगे तो फिर बाकी के क्या कहेंगे। खैर, अशोक यादव जी, अगर अभी अगर की बात है, जब लोग ना हो जाए तब लोग तो अगर ही अगर है, सियासत है। मेरी समझ ये कहती है कि 27 के चुनाव से पहले उत्तर प्रदेश के जातिगत जनगणना का मामला सिरे चढ़ जाएगा, ट्रेन चल देगी, जातिगत जनगणना होनी हो जाएगी देश में, ऐसा मुझे इंप्रेशन लग रहा है। और एक बार हो गई तो जिसने कराई क्रेडिट उसको जाता है क्या? अब यूं तो सब लोग कहते हैं कि मंडल हमारे दबाव में लागू हुआ, क्या कांग्रेस छोड़कर सभी ने कहा था, लेकिन मंडल के मसीहा पर जिसने लागू किया उस वही बना विश्वनाथ प्रताप सिंह। यादव जी, तब क्या होगा?
अमिताभ जी देखिए, हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष ने भी रिसेंटली बयान भी दिया था कि समय और परिस्थिति को देखते हुए हो सकता है भारतीय जनता पार्टी और उसका मूल संगठन rss जातीय जनगणना का भी एक सिक्का उछाल सकते हैं। उनकी भविष्यवाणी सही हुई, उन्होंने कहा था पहले ही। दूसरी बात, भारतीय जनता पार्टी या rss ये लोग गिरगिट हुए हैं।
जी
गिरगिट जैसे होता है ना, उनके पिगमेंट्स होते हैं उनके स्किन में, इन्वायरमेंट के हिसाब से कभी लाल, कभी हरा, कभी पीला, ऐसे बदलता रहता है। तो भारतीय जनता पार्टी rss ऐसे ही है, समय और परिस्थिति के हिसाब से वो अपने कलर को बदलती रहती है। आप देखिए 90 के दशक में अगर आप जाएंगे तो देखिए कि कितना विरोध किया था इसी मंडल कमीशन का भारतीय जनता पार्टी और rss का जो उसका मूल संगठन है, और आडवाणी जी का मंडल लेके निकले, बीपी सिंह की सरकार गिरा दिया।
यादव जी, जिनने एक सेकंड यादव जी, एक मिनट फिर आप बोला, जिनने सबसे घनघोर तीखा विरोध किया बगल में बैठे हैं, वो आप कहां भटक रहे हो? सबसे आपने तो बहस नहीं सुनी, मैंने तो पार्लियामेंट में रह के बहस सुनी, सबसे तीखा विरोध राजीव गांधी का था, सबसे तीखा विरोध। और राजीव गांधी जब बोल रहे थे तो कम से कम 3-4 बार उनकी और विश्वनाथ प्रताप की झड़प हुई।
ठीक है, देखिए अमिताभ जी देखिए, आप राजीव गांधी जी के यहाँ चले जाते हैं, इंदिरा गांधी जी के यहाँ चले जाते हैं, जवाहरलाल नेहरू जी के यहाँ चले जाते हैं, लेकिन मैं तो 2014 की ही बात कर रहा हूँ ना। 2014 10 साल हुआ, 10.5 साल, इसी में देखिए कितना यू टर्न लिया गया है, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ। तो समय और परिस्थिति के हिसाब से राजनीतिक दल, हो सकता है कांग्रेस ने उस समय जो गलतियां की थी उसके बाद राहुल गांधी जी ने उसको सुधारा और आज उस ट्रैक पे चल रहे हैं जिस ट्रैक कि आज पिछड़े दलित आदिवासी अल्पसंख्यक उनको इनकी उत्थान की बात कर रही कांग्रेस पार्टी। तो हमारा विचारधारा सेम है इंडिया गठबंधन की वजह से।
ठीक है, अच्छा अशोक जी, इसमें एक प्रश्न है, फिर मैं रत्नाकर जी के पास जाऊंगा।
तो अब
ये बड़ा बुनियादी प्रश्न है, इस पर राय विचार होना चाहिए, कांग्रेस को भी चिंतन करना चाहिए। इसमें जातिगत जनगणना होनी चाहिए मेरी दृष्टि में, लेकिन इसमें यह भी हो कि मुस्लिमों के भीतर भी जातियों का वर्गीकरण और उसकी संख्या सामने देश के आनी चाहिए। भाई जब जातियों के आधार पर मुस्लिम वर्ग में भी आरक्षण है ना, पिछड़ों में आरक्षण मिल रहा है ना उनको, वो जातियों के आधार पर ही मिल रहा है, धर्म के आधार पर तो मिल नहीं रहा, तो उनकी भी गिनती हो जाए। नहीं यादव जी, फिर ये नहीं चले कि अब इस्लाम में जाति प्रथा नहीं है, फिर ये थ्योरी नहीं चले। नहीं, एक बार हो ही जाए, फरियाद लो
अमिताभ जी, क्या ऐसा कोई प्रावधान है क्या कि धार्मिक आधार पे जाति जनगणना होती है? ऐसा कोई प्रावधान तो मुझे नहीं लगता कि है कि भाई हिंदू की होगी, मुसलमान की नहीं होगी, या ईसाइयों की नहीं होगी और फलाने की नहीं होगी। ऐसा कोई धार्मिक आधार पे जनगणना तो मैंने सुना नहीं था। जनगणना होगी तो हिंदुस्तान के जितने नागरिक हैं सबकी जनगणना होती है। इसमें सवाल कहाँ से कोई पैदा होता है? अब देखिए, मूल सवाल जो है rss का वो बयान, जो बयान आपने दिखाया, उस बयान के पीछे का लॉजिक समझिए कि जो दल या जो संगठन सत्ता के लिए भगवान को बदल सकता है अमिताभ जी, वो अपनी राजनीतिक ट्रैक भी बदलता रहता है।
जी,
उन्होंने 10 साल पहले देखिए, हमको तो माँ गंगा ने बुलाया है और गंगा जी अपने बदहाली पे आंसू बहा रही हैं, उसके बाद हम भगवान राम, अब वहां से धक्के खाए तो जय जगन्नाथ। तो जो दल या जो संगठन अमिताभ जी अपने भगवान के प्रति लॉयल नहीं है, वफादार नहीं है, वो व्यक्ति किसी समाज के प्रति वफादार कैसे हो सकता है? वो अगर वफादार है तो सिर्फ और सिर्फ अपने सत्ता के प्रति वफादार है और वो किसी के प्रति वफादार नहीं।
ठीक ठीक है, ठीक है अशोक जी, ठीक है, ठीक। मैं आज तक ऐसी पार्टी नहीं ढूंढ पाया, ऐसा नेता नहीं ढूंढ पाया जो सत्ता के प्रति वफादार होने के अलावा और किसी के प्रति वफादार हो। सब उसी की 3-13 में लगे हो भैया, कुछ और काम कर रहे हो हैं? ऑल वेदर रोड बना रहे हो क्या पहाड़ काट के उत्तराखंड में? सब इसी जुगाड़ में लगे हो कि प्रधानी से लेके और प्रधानमंत्री तक जहां जो मिल जाए वही लपको। राजनेताओं को इस मोह से बचना चाहिए कि अपने को वीतरागी वैरागी नहीं घोषित करना चाहिए। सब एक ही बाजार में खड़े हो, एक ही सा धंधा है, एक ही सी बात है। अगर आपको चुनाव से लेना देना, सत्ता से लेना देना नहीं, तो फिर चुनाव वाली पार्टी रजिस्ट्रेशन नहीं करानी चाहिए थी। देश की सेवा तो बिना पार्टी के भी हो सकती है त्रिपाठी जी, नहीं? लाखों लोग कर रहे हैं देश की अच्छी अच्छी सेवा, नेताओं से बेहतर सेवा कर रहे हैं। उन लोगों ने तो पार्टी नहीं बनाई। जो पार्टी बना रहे हैं उनको लाल बत्ती चाहिए, उनको घोड़ा गाड़ी चाहिए, उनको डंडा चाहिए, हुकूमत चाहिए। फिर ये मत कहिए कि नहीं हम तो सरसैया घाट पर राउटी लगा के रह रहे हैं ना। रत्नाकर जी, मुझे लगता है कि शुरुआत में जैसे मैंने कहा कि कुछ चीज़ें मेरी राजनीतिक समझ ये कहती है कि भाजपा को 27 के चुनाव में जाने से पहले करना होगा। आज भाजपा क्या कह रही है ये मेरे लिए बहुत बड़ा विषय नहीं। राजनीति में कौन आज क्या कह रहा है ये महत्वपूर्ण नहीं होता है। कोई भी पार्टी 360 डिग्री 180 डिग्री कभी भी किसी भी समय घूम सकती है, नहीं, और सारी पार्टियां घूमती रही हैं। कांग्रेस का उदाहरण मैंने बताई, राजीव जी बीपी सिंह से टकरा गए थे कि मंडल लागू नहीं होना चाहिए। राहुल जी गंगा जल हाथ में लेके करेगा ना, जात का ही काम होगा केवल, अब कुछ नहीं होगा बाकी। तो मुझे लग रहा है कि जातिगत जनगणना, पुरानी पेंशन, इस तरह के जो कुछ इश्यूज हैं जो पिछले लंबे समय से राजनीति को प्रभावित कर रहे हैं, भाजपा भी अंततः उन पर वही जो एक सामान्य धारणा है, एक जो बहुमत है देश का जो चाहता है, उसी के पीछे चलेगी। आज शायद संघ ने भी इसी बात को कहने समझाने की कोशिश की, जब सुनील आंबेडकर ने कहा कि शासन को आंकड़े चाहिए होते हैं, इसलिए जातिगत जनगणना हो जाए कोई दिक्कत नहीं। रत्नाकर जी, इसको क्या माना है?
निश्चित रूप से अमिताभ जी, सरकार जो स्कीम्स लेके आती है उसमें आंकड़े बहुत महत्वपूर्ण होता है। उन आंकड़ों के आधार पे वो बजट एलोकेट करती है, नीतियां बनाते हैं, जिससे कि गरीब जनता जो है, जो पिछड़ी जनता है, उनको वो सारे सुविधा मिले जो और लोगों को मिल रहे हैं। तो आंकड़े बहुत जरूरी होता है और संघ ने जो कहा बिल्कुल सही कहा। लेकिन यहाँ पे किस तरह से कांग्रेस पार्टी, अभी आप लाख पूछते रह गए कि त्रिपाठी जी से कि आप बता दीजिए इस प्रश्न में कि कहाँ पे संघ ने जातीय जनगणना का विरोध किया है या भाजपा ने विरोध किया है, तो ये बता नहीं पाए, गोल गोल घुमाते रहे। कांग्रेस की फितरत ही यही रही है कि देश को गुमराह करते रहना, सिर्फ गुमराह करते रहना और सच को कभी सामने नहीं आने देना। अभी आपने बताया ना कि किस तरह से राजीव गांधी 90 की बात आपने कहा कि उन्होंने विरोध किया, मंडल कमीशन का विरोध किया। आपने 83 में इंदिरा गांधी का भी उदाहरण आपने दिया कि उन्होंने भी किस तरह से मंडल कमीशन का रिपोर्ट जो है दबा के रखा। मैं उससे भी पहले चला जाता हूँ, मैं 1951 में चला जाता हूँ, जब पंडित नेहरू जी सदन में जब जातीय जनगणना की चर्चा हो रही थी और सदन में प्रस्ताव लाया गया कि जातीय जनगणना होनी चाहिए, तो पंडित नेहरू जी ने उसको विरोध किया और कहा नहीं, यह बिल्कुल व्यवहारिक नहीं है, यह बिल्कुल अव्यवहारिक है जातीय जनगणना। अगर कुछ करना है इस देश में तो लोगों को शिक्षित बनाइए, उनको शिक्षा के माध्यम से सशक्त बनाइए। तो ये शायद राहुल गांधी भूल जाते हैं और राहुल गांधी जो है अपना चुनावी फायदा लेने के लिए हर मंच से जातीय जनगणना, जातीय जनगणना, जातीय जनगणना।
जी
राहुल गांधी तो फैशन जो मिस इंडिया का लिस्ट है वहां पे भी देखते हैं इसमें कितने लोग ओबीसी और SC ST के हैं, उसमें भी वो जातीयता देखते थे। राहुल गांधी की मानसिक स्थिति आप समझिए, ये सिर्फ और सिर्फ लोगों की जातियों को एक दूसरे से बांटने का काम करना चाहते हैं। देखिए अमिताभ जी, देश एक बार पहले भी धर्म के आधार पे बढ़ चुका है और विपक्षी पार्टियां आज चाहती है कि जातीयता का विष जो है वह समाज में फैला दिया जाए और क्षेत्रीय पार्टियां स्पेशली, क्योंकि क्षेत्रीय पार्टियां जातीय आधारित जो है, जो बाहुल्य जो रहता है जातीय, उसके आधार पे उन पार्टियां बनी हुई है और जाति का भला करने के लिए स्वयं का भला करती रहती है। तो निश्चित रूप से आप जातीय जनगणना कराइए, हम उसका विरोध नहीं कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी विरोध नहीं करिए, लेकिन उसका कहीं ना कहीं हित होना चाहिए। जो पिछड़ी जातियां SC ST हैं उनका हित होना चाहिए, अहित नहीं होना चाहिए। जी
नहीं, लेकिन भाई रत्नाकर जी, मैं समझ नहीं पाता कि एक भाव होता है कि जातिगत जनगणना होनी चाहिए, हम इसके पक्ष में हैं, हम ऐसा चाहते हैं। एक दूसरा भाव होता है भाई कराओ, हमें कोई विरोध नहीं, ठीक है ना। दो भाव अलग अलग है, दोनों भाव का फ्लेवर अलग है, ये भाव नहीं चलता है ना। नहीं जी हाँ, बताओ भैया।
मैं आपको भाव, हाँ मैं उत्तर दे देता हूँ।
हाँ
जी जी अमिताभ देखिए, भाव अगर भारतीय जनता पार्टी को लगता है कि अगर जातीय जनगणना से किसी विशेष जाति को या जो अन्य जातियां हैं जो वंचित रह गई हैं सुविधाओं से, अगर उनको फायदा होता है तो हम उसका जरूर सपोर्ट करेंगे और हम कराना भी चाहेंगे।
ठीक, नहीं रत्नाकर, ठीक ठीक है रत्नाकर जी, कांग्रेस भाई एक मिनट, एक मिनट, ठीक ठीक है
लेकिन कांग्रेस पार्टी, सुन लीजिए, कांग्रेस पार्टी नहीं, कांग्रेस पार्टी ने जातीय जनगणना कराने के बावजूद भी उन आंकड़ों को जारी क्यों नहीं किया?
ठीक है ठीक है
क्योंकि उनको उस पर राजनीति करना है, हमें राजनीति नहीं करना है।
ठीक है रत्नाकर जी, ठीक ठीक है ठीक है रत्नाकर जी, रुकना होगा, रुकना होगा, अभी रुकना होगा, अभी रुकना होगा।
अब कर्नाटका में भी हमारी बहन ने अभी बताया ना कि कर्नाटका में भी जातीय सर्वेक्षण हुआ।
मैं भारतीय जनता पार्टी से भी कहूंगा कि गुड़ खाओ गुलगुले से परहेज नहीं चलेगा, वो जमाना बीत गया। क्या अब थोड़ा आप भी सुधार करो अपने में। क्या गांधी जी ने क्या कहा, फलाने ने क्या कहा, और ढिकाने ने क्या कहा, और सिद्धरमैया क्या किए, और मनमोहन सिंह के समय कौन आंकड़ा आया। नहीं भाई, सीधी सपाट बात क्यों नहीं बोलते हो खड़े होकर कि हाँ जातिगत जनगणना कराएंगे, ये नहीं कराएंगे, चित भी मेरी पट भी मेरी अंटा मेरे बाप का, ये क्या कर रहे हो? और अगर भाजपा को ये लगता है कि देश में सब लोग ना समझे तो ये फिर उसको भी प्रणाम। मैं नहीं समझ पा रहा। एक तरफ सुजाता जी हम ये कहते हैं कि हाँ जातिगत जनगणना होनी चाहिए, आंकड़े होने चाहिए, ब्ला ब्ला ब्ला, फिर साथ में कहते हैं लेकिन समाज को तोड़ने की कोशिश हो रही। ये क्या तरीका है? मैंने शुरुआत में कहा था गांव में सब जानते किस घर किसके कितने घर हैं, ठीक, वहां समाज टूट गया। समाज तो शहरों में टूटा जहां लोग नहीं जानते, गांव में तो आज भी जुड़ा हुआ है।
ये गुड़ खाओ गुलगुले से परहेज क्यों हो रहा है? बोले नहीं इधर भी झोला रख दो और उधर भी झोला रख दो, दोनों सीटों पर तो झोला नहीं रखा जाएगा। भाजपा को एक रास्ता तो तय करना होगा। राहुल गांधी ने क्या कहा, गलत कहा सही कहा, राहुल जी भुगते। ठीक, राजीव गांधी राहुल गांधी का कंट्राडिक्शन कांग्रेस भुगतेगी। लेकिन भाजपा को तो अपनी राय रखनी चाहिए स्पष्ट तौर पर। आप देश में शासन कर रहे हैं तब ये कहना हमको मना कर रहे हैं, गुड्डू चाहे तो करा ले, पप्पू चाहे तो करा ले, ये भाई कराएंगे तो आप ही, गुड्डू पप्पू कराए से होगा क्या सुजाता जी? नहीं
अमिताभ जी, तो मुझे लगता है कि आज जो संघ का जो बयान आया है वो शायद इसी दिशा में बढ़ता हुआ कदम है। उन्हें पता है कि सरकार को जातीय जनगणना करवाना होगा, क्योंकि जहां-जहां राज्यों में चुनाव है वहां भी जातीय जनगणना एक मुद्दा है और वैसे भी सरकार को काम करने के लिए डेटा की जरूरत होती है, तो आप करवा लीजिए, उसमें भी एक स्पष्टता, मुझे लगता है अब समय आ गया है कि स्पष्टता दे दीजिए। और स्पष्टता होने के बाद ये बात तो जरूर सामने आएगी कि कौन सी जाति को कितना रिजर्वेशन का फायदा मिला है और किस जाति को आगे आना चाहिए, तो दूध का दूध पानी का पानी वैसे भी हो जाएगा। जो लोग आज ओबीसी के जात की राजनीति करते हैं उनके मुंह से भी मुखौटा निकल जाए कि वो पीडीए है या फिर सिर्फ एक जात की राजनीति करते हैं। ये भी निकल जाएगा कि मुसलमानों की बात जब करते हैं, जब यहाँ पे आपके पैनल पे बैठे हुए जो प्रवक्ता थे उन्होंने कह दिया कि हम मुसलमानों की भी तो जाति जनगणना होगी, पर एक नेता बता दीजिए, एक वक्तव्य बताइए मुझे जो किसी ने बोला हो कि मुसलमानों के जाति की भी जनगणना होनी चाहिए, दिखना चाहिए कि अशराफ को कितना मिल रहा है और पसमांदा को कितना मिल रहा है, क्योंकि वो तो बिल्कुल नहीं सकते हैं। तो ये तो मुझे तो लगता है कि अच्छी पहल हो रही है, करवा लो जातीय जनगणना, देख लो कि कौन किसको कितना मिला है, या फिर ये भी सब सत्य हो जाएगा कि जिसने ओबीसी की राजनीति की, पिछड़ों की राजनीति की, क्या वो सिर्फ परिवार की राजनीति करते हैं, ये भी सामने आ जाएगा।
जी।
मुझे लगता है कि अच्छा है, राष्ट्रीय स्वयंसेवक ने एक सरकार को एक सामने का रास्ता दिखाया, सरकार को सामने बढ़ के करवा लेना चाहिए और बिल्कुल दूध का दूध पानी का पानी हो जाना चाहिए।
मैंने मुस्लिम आरक्षण, मुस्लिम जाति क्यों की बात मालूम क्यों की थी? क्योंकि हमने सबके रंग देखे हैं। टीवी पे बोल के बच के भाग जाना अलग बात है। असम में हेमंता विश्व शर्मा ने कहा कि हमारी सरकार मुसलमानों में जातियों की गिनती कराएगी। सब लोग जितने ये बीच में जो हमारे सपा और कांग्रेस यानी जो इंडिया अलायंस है वो वहाँ हेमंता विश्व शर्मा का मुर्दाबाद करने लगा। बोला ना ना तुम्हें हमारी कसम मुसलमानों में गिनती न कराना, हाँ नहीं तो आग लग जाएगी। क्यों भैया? अभी अशोक जी करे नहीं नहीं वो तो सबकी होगी, don't worry. ठीक बात है, वहां क्यों नहीं कहे असम में? तब तो ये थ्योरी चलाते हो सब लोग कि इस्लाम में जाति है ही नहीं। अच्छा जी, फिर रिजर्वेशन कैसे मिल रहा है आपको? किस आधार पर रिजर्वेशन मिल रहा है?
मैं जैसा मैं भाजपा के लिए कह रहा हूं वैसे इंडिया गठबंधन के लिए भी कह रहा हूं, ये डबल खेलने की कोशिश मत करिए, इसमें चोटिल हो जाएंगे मित्र, आप हो चाहे आप हो, ये हिट एंड रन नहीं चलेगा। और अगर कांग्रेस को या भाजपा को किसी को लगता है कि देश में समझ कम है, हमारे पास समझ ज्यादा है, तो फिर वो समझ लीजिए गलती के मुहाने पर खड़े हैं, गलती की देहरी पर खड़े हैं। त्रिपाठी जी, मूल बात यह है कि राजीव गांधी छोड़ो, अशोक जी ने उस पर नाराजगी जताई कि अमिताभ जी आप इंदिरा गांधी नेहरू जी तक मत जाया करो, हम छोड़ो, हम प्रियंका गांधी तक भी नहीं जाएंगे, छोड़ो हटाओ कलेश काटो। मैं समझना ही चाह रहा हूं त्रिपाठी जी कि जहां जहां आपकी सरकारें हैं क्या वहां तो आप जात की पूरी गिनती करा के बेरोजगारी, अशिक्षा ये सब तुरंत दूर कर सकते थे नहीं? क्योंकि राहुल गांधी ने पूछा था एक रैली में कि भाई तुम लोगों को नौकरी नहीं मिली, बोले नहीं मिली, बोले मिलेगी भी नहीं जब तक जात की गिनती नहीं होगी। तो देश भर में जब होती होती कांग्रेस इतना पुण्य तो अर्जित कर लेती नहीं कि भाई कुछ राज्यों को बेरोजगारी मुक्त कर देती, अशिक्षा मुक्त कर देती, वहां पर कैपिटा इनकम एकदम बूम कर जाती, तो हम लोग कांग्रेस के पीछे खड़े होते और रत्नाकर सिंह को दबाव में लेते कि तत्काल कराओ इतनी अच्छी जनगणना तुरंत। त्रिपाठी जी नहीं
जी अमिताभ जी, मैं विषय पे बोलने से पहले आपकी तारीफ में एक लाइन कह रहा था कि इस सादगी पे कौन न मर जाए खुदा, लड़ते हैं मगर हाथ में तलवार भी नहीं। आपने कितने अच्छे से अशोक जी की बात मान ली कि हम बहुत पीछे नहीं जाएंगे, हम यहीं की बात कर लेते हैं। हम यहीं की बात कर रहे हैं कि जनगणना किस सूची का विषय है। भारतीय संविधान में संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची 3 है और जनगणना संघ सूची का विषय है। केंद्र सरकार से हम लोग मांग करेंगे। और मैं तो रत्नाकर जी से पूछ रहा था, बीच में शायद आवाज नहीं जा रही थी, कि अभी भी स्पष्ट कर दीजिए कि आप जाति जनगणना के पक्ष में हैं या नहीं। हाथ कंगन को आरसी क्या, पढ़े लिखे को फारसी क्या, बता दीजिए। और जो आप कह रहे थे कि rss ने ऐसा क्या कह दिया, तो अंबेडकर जी के बयान में कि जाति जनगणना से सामाजिक एकता और अखंडता का खतरा भी पैदा हो सकता है, लेकिन होनी भी चाहिए। यही जो गोल गोल घुमाया जा रहा है, चाहे वो बीजेपी की तरफ से हो चाहे rss की तरफ से हो, इसी पे कांग्रेस की आपत्ति है।
जी
हम खुलकर आज कह रहे हैं, आज का स्टैंड, आप अतीत में लौटते रहिए। अभी रत्नाकर जी ने 1951 से बात शुरू की, शायद किताबें भी देखने की इनको फुर्सत नहीं होगी तब तक, और उम्र कितनी होगी उसका भी अनुमान लगा लें, लेकिन नेहरू जी से बात शुरू कर, हम तो आज की बात कर रहे हैं और कह रहे हैं मुस्लिमों वाला मुद्दा आया, उसके लिए भी हम बता रहे हैं कि कब हमने कहा कि किसकी नहीं होनी चाहिए।
ठीक है जी,
जो ये राज्य सरकारें मुद्दा उठा रही हैं, अमिताभ जी आप विद्वान पत्रकार हैं, ये सिर्फ और सिर्फ बाजी है।
ठीक ठीक है, ठीक है त्रिपाठी जी, ठीक है, ठीक है जी, केंद्र सरकार ठीक है, ठीक है,
केंद्र सरकार आज बताए, डबल इंजन, ट्रिपल इंजन, ताकतवर महामानव ईश्वर से आए डायरेक्ट, वो बता दें जाति जनगणना चाहते हैं या नहीं।
ठीक है, ठीक है त्रिपाठी जी ठीक है
कांग्रेस कहे कि हमारी सरकार बनेगी और हम जाति जनगणना कराएंगे।
जी, ठीक है। एक तो तथ्य मैं दुरुस्त कर दूं, खूंटे से भैंस को सब अपनी अपनी तरफ खींच रहे हो, ये नहीं चलेगा मेरी बहस में तो कम से कम। संघ ने कहा जातिगत जनगणना, अब मैं अपनी स्मृति से कोट कर रहा हूं, उम्मीद करता हूं सही होगा जो मुझे स्मरण है। जातिगत जनगणना संवेदनशील विषय है, खतरा नहीं कहा। संवेदनशील होना और खतरनाक समाज के लिए खतरा होना, ये दोनों अर्थ अलग अलग है भाई। कांग्रेस ने उसमें खतरा डाल दिया, ये फर्सिफिकेशन ठीक नहीं ना। आप जयराम रमेश के वक्तव्य में ये एडिटिंग करने के हकदार हैं, वो आपकी पार्टी के संघ में तो कहे को उन्हीं को करने दो। आप उसमें भी संवेदनशील में खतरा इंसर्ट कर दिए, करें नहीं खतरा बोला, ऐसा नहीं करो महाराज ना, ये चीज नहीं। एक बड़ी संवैधानिक बात उठाई त्रिपाठी जी ने, योग्य व्यक्ति है, उनने कहा कि ये समवर्ती सूची में नहीं है, ये केंद्र के अधीन है, ठीक है, बिल्कुल सही कहा। लेकिन गरीबी, अशिक्षा, भुखमरी सब दूर करने का जो आपके पास जादुई फार्मूला है कि जात की गिनती आ जाए, वो जात की गिनती उसका टाइटल बदल दो, जैसे बिहार में टाइटल बदल दिया, जाति की जनगणना नहीं कहा, फिर भी एक काछी कोरी कुर्मी तक सब एक एक नप गया, गिनती में आ गया। क्या समस्या है, करा लो। वहां क्या सिद्धरमैया ने अपने पहले कार्यकाल में क्या सत्यनारायण कथा कराई थी? जनगणना नहीं कराई थी? नाम उसका लोक गणना दे दो, जनगणना से तकलीफ हो तो राधे राधे गणना के लिख दो, जो समझ में आए लिख दो। मूल बात है आंकड़ा, आंकड़ा तो आ ही जाएगा। आर्थिक सामाजिक गणना कुछ भी दे दीजिए, सो what. Narasimha Manmohan Singh के समय में जो गणना हुई थी वो अंताक्षरी खेल रहे थे नहीं ना, हुई थी ना। लालू यादव और मुलायम सिंह यादव ने पार्लियामेंट में जाने कितनी बार इस बात को उठाया कि आंकड़े जारी करो, तब चिदम्बरम जैसे लोग कहते थे नहीं देश टूट जाएगा आंकड़े जारी कर देंगे तो। आज कांग्रेस कह रही है कि आंकड़े नहीं, जनगणना नहीं होगी तो देश टूट जाएगा। अब समझ नहीं आ रहा देश है कि फुटबॉल है। अशोक यादव जी, मसला वही कि बड़ी घटना की मांग कोई, बड़ी मांग कोई करे, लेकिन एक स्थिति ऐसी आती कि लोक स्मृति में वो चीज याद रहती जिसने उसको फाइनली ग्रांट किया, दिया। जैसे मंडल की मांग किसने की, किसने खिलाफत की, छोड़ दीजिए, लेकिन एक लोक स्मृति में बात आई कि भाई विश्वनाथ प्रताप सिंह ने और थर्ड फ्रंट की सरकार ने इसको मंडल को लागू किया। वैसे ही मैं इस जातिगत जनगणना को देखता हूं, ना नुकुर के बाद हीला हवाली करते करते भी अगर जातिगत जनगणना लागू हो ही जाए तो स्वाभाविक है दस्तखत यही करेंगे, रत्नाकर सिंह की पार्टी सरकार ही करेगी। तो क्या आपको लगता है फिर श्रेय इनके खाते में जाएगा आपके लिए, आपके मुकाबले ज्यादा?
दो बातें मैं कहूंगा। पहली बात यह है कि उत्तर प्रदेश की जनता ने देखा एक कन्विक्टेड, जिसको सजा याफ्ता हिंदी में बोलते हैं, कि सजा याफ्ता योगी सरकार, जिसने उन्हीं पिछड़े दलितों, अल्पसंख्यकों, आदिवासियों का हक लूटा 69,000 सहायक शिक्षक भर्ती में।
जी
ये तो मैं नहीं कह रहा, न तो हमारे कांग्रेस के साथी कह रहे हैं, ये तो कोर्ट ने सजा दिया ना, सजा याफ्ता योगी सरकार। ये किस लिए सजा हुई है? ये पिछड़ों दलितों का आरक्षण लूटी है। तो ये सजा याफ्ता सरकार अगर जाति जनगणना का चोला ओढ़ने की कोशिश करेगी तो पिछड़ा दलित कैसे इसके ऊपर विश्वास करेगा? और दूसरी बात मैं कहूंगा कि अयोध्या, बद्रीनाथ, नासिक, रामेश्वर, रामटेक, इन धार्मिक जगहों से हारने के बाद भाजपा और rss में यह आत्ममंथन, आत्मचिंतन चल रहा है कि अब धर्मांधता और छद्म राष्ट्रवाद की दुकान भैया बंद होने वाली है। देखो जनता अब जागरूक हो रही है, वो बात करी नौकरी की, वो बात करी सामाजिक न्याय की, इसलिए इस सौदे को अभी रखो दराज में, अब नया सौदा निकालो। और नया सौदा caste census जो कि सामाजिक न्याय की बात करती है, लेकिन इसके मूल में जाने की जरूरत है कि उसकी मूल मंशा क्या है rss और बीजेपी की। आप देखिए देश की आजादी के बाद से लेकर के उसके पहले भी चले जाइए, rss और बीजेपी की मंशा एक रही है कि हमेशा पिछड़ों, दलितों और आदिवासियों को दबाए रखने की। जो दल अपने स्थापना काल से लेकर के आज तक पिछड़ों दलितों की उपेक्षा करते आया है, वो अगर कंबल ओढ़ लेगा, चोला ओढ़ लेगा जाति जनगणना का, तो इससे हिंदुस्तान की जनता, खासतौर से पिछड़े दलित और आदिवासी, उसके ऊपर विश्वास कर लेंगे क्या? अरे उनकी तो मूल भावना कमंडल की भाई, और वो कमंडल छोड़ नहीं रहे हैं, वो कमंडल छुपा के रखते हैं, कमंडल तो निकाल के।
ठीक अशोक जी, ठीक, तो आप ठीक जी ठीक, तब आपको इनसे मांग ही नहीं करनी चाहिए जनगणना कराओ जात की, फिर इनसे मांग क्यों कर रहे हो? फिर आराम से बैठो, जब आपकी गाड़ी आए तो उसमें चढ़ना, वहां से जनगणना का, जाति के जनगणना का झंडा दिखाना। नहीं, फिर इनसे क्यों मांग कर रहे हैं जब आप सब जान ही रहे हो और कह रहे ये कभी नहीं कर सकते, चोला और नहीं ओढ़ सकते। कृषि कानूनों पर क्या हुआ था? आप सब लोगों अचानक से किसानों के हमदर्द हुए होके खड़े हुए थे, क्या परिणाम आया? सरकार ने तीनों पर कानून विड्रॉ कर लिए थे एक झटके में। आप ना आपको लाभ हुआ ना कांग्रेस को लाभ हुआ। त्रिपाठी जी को याद होगा।
उतने दिन की मेहनत भी बेकार गई। बोले यार धरने मूंगफली गजक भी भिजवाई थी और गद्दे भिजवाए थे, कुछ हुआ नहीं, क्या उम्मीदवार जीते नहीं। तो जो सत्ता में है अंतिम निर्णय वही करेगा ना मित्र। खैर रत्नाकर जी, अशोक यादव जी कह रहे हैं कि आपसे मतलब भारतीय जनता पार्टी के कहे और किए पर पिछड़ा और दलित भरोसा नहीं करेगा।
देखिए अमिताभ जी, जब विपक्षी पार्टियां गुमराह करने की कोशिश करेंगी और गलत तथ्यों को लेकर सामने रखेंगी, जैसा कि उन्होंने पिछले लोकसभा के चुनाव में भी किया कि आरक्षण खत्म कर दिया जाएगा और संविधान खतरे में है, 400 पार आएगा तो संविधान खतरे में है, तो इस तरह से जब गलत जो चीजें जनता के सामने रखेंगी तो निश्चित रूप से जनता को गुमराह होगी और ये गुमराह करने का काम ही इनका है। सही तथ्यों को अगर रखेंगे, सही राजनीति करेंगे, जनहित की राजनीति करेंगे तो निश्चित रूप से हम उसकी तारीफ करेंगे। लेकिन ये जैसा कांग्रेस ने अभी गुमराह करने की कोशिश की, वैसे ही हमारे समाजवादी की पार्टी के प्रवक्ता भी गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं। अभी आप देखिए, हम कह रहे हैं कि हम उपेक्षा करते हैं दलितों की और ओबीसी की। अरे भैया, दलित समाज से, आदिवासी समाज से हमने राष्ट्रपति बनाया, विरोध किसने किया था? कांग्रेस पार्टी और आपने विरोध किया था। हम ओबीसी समाज से हमारे प्रधानमंत्री जी हैं, वो देख लीजिए आप, पिछड़ों को सबसे ज्यादा टिकट जो है लोकसभा, राज्यसभा और विधानसभा का देने वाली पार्टी कौन सी है? भारतीय जनता पार्टी है। तो हमेशा से हमने दलितों को, ओबीसी को आगे रखा है, लेकिन आरोप जो है ये लगा रहे हैं हमारे ऊपर कि हम उपेक्षा करते हैं। चूंकि इनको उपेक्षा का आरोप लगाना है क्योंकि इनको परिवारवाद की राजनीति करनी है और परिवार से 5-5 सांसदों को जिता करके लोकसभा में भेजना है। दूसरी चीज मैं कहना चाहूंगा अमिताभ जी, 30 सेकंड लूंगा सिर्फ। त्रिपाठी जी अभी आरोप लगा रहे थे और कह रहे थे कि केंद्र के अधीन यह निर्णय आता है कि जातीय जनगणना कराना है कि नहीं कराना। बिल्कुल ये केंद्र के अधीन आता है और हम उस पर विचार भी कर रहे हैं और करेंगे भी कि कराना है कि नहीं कराना है। लेकिन आपकी सरकारें जहां पे हैं वहां पे जातीय सर्वेक्षण जिस प्रकार से बिहार में नीतीश बाबू ने कराया था, वहां पे भी आप जातीय सर्वेक्षण करा लीजिए ना। और जातीय सर्वेक्षण के आधार पे जो नीतियां लागू करिए, उनको रोजगार दीजिए, उनके शिक्षा के अवसर प्रदान करिए। किसने रोका है आपको? किसी ने रोका है क्या? और आप कहते हैं कि हमारी सरकार बनेगी तो हम जरूर जातीय जनगणना कराएंगे। अरे भैया, जातीय जनगणना आपने कराया था, 2011 में भी कराया था, तो आपने उसको क्यों नहीं आंकड़ों को लागू किया? क्योंकि आपने जातीय जनगणना क्षेत्रीय पार्टियों के दबाव में कराया था। और 2010 में एक कमेटी बनी थी प्रणब मुखर्जी के नेतृत्व में और मंत्रियों का समूह था वहां पे।
आज rss बयान दे रही वो किसके दबाव में दे रही है?
अब जरा जरा सुन लीजिए, जरा आपका ही आईना दिखा रहा हूं मैं, आईना दिखा रहा हूं, आपकी जातीय जनगणना का ही आईना दिखा रहा हूं, सुन लीजिए।
आज जो rss बयान दे रही वो दबाव में दे रही है। आज केंद्र की सत्ता में बैठे, आप बताएंगे कि आप क्या कराना चाहते हैं, कि आप है, आप बताइए जाति जनगणना होनी चाहिए कि नहीं।
अब त्रिपाठी जी बात सुन लीजिए।
इसमें आपके मुंह में दही जम जाता है, गोल गोल घुमाने लगेंगे। दरअसल अब आपके जुमले का समय बीत गया है और यह तय कर दिया है आज देश ने कि कांग्रेस
अरे जुमला 2010 में जातीय जनगणना के लिए किसने कमेटी बनाई थी? कांग्रेस पार्टी ने। किसके नेतृत्व में बनाई थी?
आएगी।
प्रणब मुखर्जी के नेतृत्व में बनाई थी और मंत्रियों का समूह था।
आपके मुंह में दही जमा है। आप बताइए, आप जाति जनगणना आज कराने को तैयार हैं?
लेकिन कांग्रेस ने इसको फिर बाद में भंग कर दिया।
आप बताइए, आप जाति जनगणना आज कराने को तैयार हैं?
किसके किसके आदेश से? आपके आला कमान के आदेश से, श्रीमती सोनिया गांधी के आदेश से जातीय जनगणना का जो कमेटी बनाया गया था उसको भंग कर दिया गया।
आप जनगणना कराने, अरे आप तो जनगणना नहीं करा पाए। 2014 में सरकार बनी थी, 2005 में जनगणना होनी थी, 2024 आ गया, जनगणना नहीं करा पा रहे हैं।
फिर आपने जो है क्षेत्रीय पार्टियों के दबाव में आपने 2011 में जातीय जनगणना कराई, लेकिन आपने आंकड़ों को कभी उजागर नहीं किया।
आपको तो शर्म के नाम पर इस्तीफा दे देना चाहिए। तो और मोदी जी आज इस्तीफा दे दे, आप जनगणना नहीं करा पा रहे हैं।
क्यों नहीं किया आपने उजागर, बता दीजिए।
ठीक, मैं
आप 2000
2011 में जातीय जनगणना।
दोनों को रोकूंगा, रत्नाकर भाई को भी, त्रिपाठी जी को भी, दोनों को रोकूंगा, डॉक्टर त्रिपाठी को भी, रत्नाकर भाई को। रुक जाइए। सुजाता जी, मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी ने कृषि कानूनों के संदर्भ में जो उसके साथ जो परिस्थिति बनी उससे सबक नहीं लिया। जातिगत जनगणना का मामला भाजपा संघ ना कहे तब भी जाति से ज्यादा संवेदनशील इस देश में कुछ नहीं है। इसीलिए तो आरक्षण संवेदनशील है, जाति से ज्यादा संवेदनशील कुछ है ही नहीं। उस पर भाजपा अभी डोल ड्रम में लगती है, सोमवार को एक कदम आगे करती है, मंगल को पीछे कर लेती है। और मेरी समझ ये कहती है, मैं आपसे जानना चाह रहा हूं कि आपको क्या लगता है कि जाति इतना संवेदनशील विषय है कि इसमें दोनों हाथों में लड्डू रख के नहीं चल सकते आप ना, एक रास्ता चुनना होगा, पूरी पुख्ताई के साथ चुनना होगा। ये बौद्धिक खिलवाड़ खेल नहीं चल सकता यहां। कृषि में नहीं चला, फिर जात तो उससे भी कई हजार गुना ज्यादा सेंसिटिव है। इस देश में आरक्षण का आ बोल दीजिए, पूरा चुनाव अनुलोम विलोम करने लगता है शीर्षासन, टांगे ऊपर सिर नीचे, आ बोल दीजिए चुनाव के दौरान, सिर्फ आ, फिर सारी social media team, troll army, फलान ढिकान सब फेल हो जाती है। सुजाता जी,
जी अमिताभ जी, आप सही कह रहे हैं, क्योंकि जिस तरह से 2024 के चुनाव में भी ये एक आरक्षण मुद्दा बना, संविधान संशोधन एक मुद्दा बना, उसको देख के तो ये कह ही सकते हैं कि ये संविधान और जातीय जनगणना एक ऐसा मुद्दा नहीं जो कहीं भी अभी आने वाले समय में शायद शीतल पड़ने वाला है या और बढ़ेगा, क्योंकि अब जो क्षेत्रीय दल थे या फिर जो मृत प्राय कांग्रेस थी, उसने भी इसका एक अमृत कह लिए चख लिया है। उसको पता चल गया है कि यही एक रास्ता है जिससे हम अपना खोया हुआ वोट बैंक वापस पा सकते हैं। एक तरफ मुसलमानों की राजनीति कीजिए, दूसरे हिंदुओं को जाति में बांटने की राजनीति कीजिए, तो जो 20% यहाँ से आता है, 10% यहाँ से आता है, 30-35% आपके हो जाते हैं।
तो ये चलता रहेगा। साथ ही साथ जो उनके क्षेत्रीय दल है वो वहां की राजनीति वो करते रहते, वो और ज्यादा बढ़ चढ़ के करेंगे। तो इसमें भारतीय जनता पार्टी का क्लैरिटी होना बहुत जरूरी है। और साथ ही साथ एक और चीज जरूरी है, जो भी कार्य उन्होंने किए हैं उनको भी बताना बहुत जरूरी है, क्योंकि अगर ये यही मैदान है, ये मैदान उनका नहीं था, उनका हिंदुत्व का मैदान था, पर अगर यही मैदान है तो इसी मैदान में अपने अस्त्र शस्त्र निकालने होंगे। इसी में बताना होगा कि सबसे पहले अगर NET में आरक्षण दिया तो भारतीय जनता पार्टी ने दिया, अगर बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को सम्मान मिला, उनको कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न मिला, तो इसी भारतीय जनता पार्टी ने मिला। ये सारा जो रोहिणी कमीशन की रिपोर्ट आई है वो भी एक तरह से जातीय जनगणना और रिजर्वेशन के जो कुफल थे, जो पिछली जो वंचित जातियों के लिए थे, उसको हटाने के लिए किया।
ठीक जी,
अब वो नहीं चलेगा कि नहीं मुझे आज चाहिए, मुझे नहीं, हम कराना चाहते हैं लेकिन ये दबाव में, फिर वो एक दूसरा नैरेटिव बन जाता है, फिर लगता है कि राहुल गांधी के दबाव में कर रहे हैं, जो कि सच नहीं है। सच यही है कि आज आपने जी जात की राजनीति की, आपने भी जात देख के लोगों को टिकट दिया और आज टिकट दिया है तो उस पर जीत के आए हैं, और आज जीत के आए हैं तो वो नेता अपने उस जाति का प्रतिनिधित्व मांगेंगे।
ठीक जी।
और आज इसी का नतीजा है कि हर एक चाहे वो सत्ता पक्ष हो या विपक्ष हो, जातीय जनगणना से नहीं भाग सकते। यही सच्चाई।
सुजाता जी, मैं वही कह रहा था कि कई बार आप अंततः वो काम करते हो, लेकिन उसकी प्रक्रिया के दौरान आप इसका विचलन इतना तेज होता है कि उस काम को करने से जो लाभ होना है वो आपके हाथ से पहले उड़ जाता है, कपूर की तरह। आपने किया लेकिन लाभ नहीं मिला। क्यों? क्योंकि जो प्रभावित वर्ग है, हितधारक जो है, वो कहेगा नहीं भैया ये तो महीनों रार किए रहे क्या। नहीं, ये मन में सोचिए, आप मुंह से बोलेंगे कि समाज का विभाजन और समाज की टूट फूट और डिवाइड एंड रूल आदि आदि, तो ननकू फिर मान लीजिए सपा और कांग्रेस ना भी बोले फिर भी ननकू सवाल पूछेगा कि ना भैया इनके मन में कुछ चलता दूसरा रहा था तो मजबूरी में किए क्या, और मजबूरी में किए हुए काम का लाभ नहीं मिलता सुजाता जी राजनीति में। जैसे इसका एक इतना बड़ा उदाहरण देता हूं, हिमालय जितना बड़ा, क्या राजनीतिक अध्येताओं के लिए वो सबसे बड़ा उदाहरण होगा। इंदिरा गांधी ने, माफ करिएगा अशोक जी मुझे इंदिरा गांधी तक जाना पड़ेगा, उतना बड़ा उदाहरण कोई है नहीं आसपास में आप लोगों के पास। इंदिरा गांधी ने 2.5 बरस के भयंकर उत्पात और आतंक के बाद लोकतंत्र का चोला ओढ़ा और कहा चुनाव करा रहे हैं। क्या जनता ने माना उनको लोकतांत्रिक माना?
अम्मा बेटा दोनों हरा दिए, ध्वस्तीभूत हो गई सरकार। अगर इतना ही सरल होता तो इंदिरा जी फिर लोकतांत्रिक नहीं मान ली गई होती। बताइए, उनने भी बहुत सुंदर भाषण दिया था कि मेरे तो रक्त की बूंद बूंद में लोकतंत्र है। लोगों ने कहा ना ना कोई बूंद में नहीं भैया, अभी 2 दिन पहले तक लठ चलवा रही थी इंदिरा गांधी। इसलिए भारत की जनता को जो लोग इतना मूर्ख समझते हैं कि नहीं गुरु लट्टू है, हम चाहे जैसा घुमा देंगे, वो नहीं हो पाता। त्रिपाठी जी, आपके पीछे एक प्रश्न हमेशा घूमता रहेगा, जयराम रमेश कुछ कहे आप कुछ कहो। क्या जिन राज्यों में आपकी सरकार है वहां सर्वेक्षण के नाम से गिनती करा लो यार। क्या जनगणना पर रोक है ना कि वो लिखत पढ़त करोगे तो दरोगा जी आ जाएंगे, भाई ये कैसे कर रहे हो, मान लेते हैं आपकी बात, सर्वेक्षण करा लो। लेकिन जो आपके पास वो अलाउद्दीन का चिराग है, जो यंत्र है पूरी गरीबी दूर करने का, मैं इससे व्यग्र हूं कि आप उस प्रदेश को ज्यादा दिनों तक गरीबी में क्यों रख रहे हैं? नहीं, अपने शासित राज्यों में तो गरीबी मुक्त कर दीजिए गणना करा के। त्रिपाठी जी
जी अमिताभ जी, आपको उत्तर देने से पहले हमारे साथ पैनल में एक अकेली महिला प्रतिभागी है, उनका पूरा सम्मान करते हुए मैं कहूंगा कि उनको थोड़ा राजनीतिक अध्ययन बढ़ाना चाहिए। अभी वो कांग्रेस को मृत प्राय कह रही थी, मेरी उस पर आपत्ति है, बीच में नहीं टोका। थोड़ा पढ़ लिख लीजिए कि कांग्रेस कब मृत प्राय थी और कितनी थी, और ऐसे स्टेटमेंट से बचिए तो बेहतर होगा। 2 सीट पाने वाली भारतीय जनता पार्टी 400 पार का नारा दे रही थी, तो ऐसे शब्दों से आप बचे, राजनीतिक विश्लेषक ही रहे। दूसरा अमिताभ जी, जो आपका प्रश्न है उसमें बार बार मैं भाजपा के प्रवक्ता से भी पूछता रहा कि ये स्पष्ट कर दे कि ये जाति जनगणना चाहते हैं या नहीं, कराना चाहते हैं या नहीं। मैं दूसरा प्रश्न यहीं पे खड़ा भी कर रहा था उनसे कि 2021 में जनगणना होनी चाहिए थी, आज 2024 खत्म होने जा रहा है, देश में अभी जनगणना की कोई आहट भी नहीं है। यह सरकार पूरी तरह से फेल हो गई है और इनको इस्तीफा दे देना चाहिए और हम सरकार चला के फिर दिखा देंगे और आज 2024 में देश की जो जरूरतें हैं उसके हिसाब से काम करके दिखा देंगे।
जी, ठीक
ये तो सिर्फ इधर उधर घूमते रहे।
कर्नाटका में चला दीजिए, अभी हिमाचल में चला दीजिए। देखिए राज्य की स्थिति क्या खराब हो गई है कि मुख्यमंत्री अपने मंत्रियों को कह रहे हैं कि आप वेतन मत लीजिए।
नहीं
ठीक
न बने तो
अरे आप
ठीक है, ठीक है,
आप
हिमाचल देख लीजिए सरकार।
दोनों लोग रोकूंगा, समय कम है, समय कम है।
अपने है।
अशोक जी के पास जाऊंगा। अशोक जी, ये बात तो ठीक है, जहां विपक्ष का शासन है वहां तो गिनती करके सार्वजनिक कर दो बिहार की तरह। नहीं भाई, आपका तो कमिटमेंट है, फिर क्या दिक्कत है?
अमिताभ जी, मुझे लगता है कि बिहार का हश्र जो है इस देश ने देखा। बिहार में जातीय जो सर्वे आप बता रहे हैं उसका हश्र क्या हुआ? अल्टीमेटली वो मामला कोर्ट में गया और जिस उद्देश्य से गणना कराई गई थी वो उद्देश्य सफल नहीं हुआ। अगर मोदी सरकार को इतनी चाहत है पिछड़े दलितों से, तो उस जाति जनगणना या कास्ट सर्वे जो हुआ था बिहार में उसको नवी अनुसूची में डाल देती, फिर उसका जो है न्यायिक जो है सर्वे नहीं हो, न्यायिक परीक्षण नहीं हो पाता। दूसरी बात देखिए, भारतीय जनता पार्टी का उदाहरण आपको मैं दूंगा। ट्रेन में या बस में जैसे लोग जाते हैं सवारी, वो क्या करते हैं, एक सीट पे बैठेंगे, दूसरी सीट पे गमछा रख देंगे, एक सीट और खाली देखेंगे तो उस पर मोबाइल या कुछ और चीज रख देंगे। तो भारतीय जनता पार्टी की स्थिति वही है, अपने कमंडल की राजनीति खेल रही है और देख रही विपक्ष के लोग अगर सोशल जस्टिस की बात कर रही, वहां भी अपना गमछा तो फेंक दे रही, नहीं भैया वो भी हम ही करेंगे। तीसरी और कोई बात, और कोई पार्टी कोई अपना मुद्दा उठाएगी, वहां भी अपना तो पेन या कुछ रख देगी, नहीं वो भी हम ही करेंगे। ये सिर्फ स्पेस जो है, विपक्ष का स्पेस को ऑक्यूपाई करने के लिए भाजपा और rss इस तरह की बातें हो रही है। आप देखिए।
ठीक है अशोक जी, सर ठीक है। रत्नाकर जी, समाजवादी पार्टी कह रही है कि आप विपक्ष के स्पेस को ऑक्यूपाई करने के लिए, अपनी तरफ खींचने के लिए ये झोला गमछा रखो राजनीति कर रहे हैं।
अमिताभ जी, हमारे अशोक भाई जो है ये काफ़ी अनुभवी हैं और इनको ये चीज़ समझना चाहिए कि राजनीति में जनता को अपनी नीतियों से प्रभावित करने के लिए, अपने मुद्दों से प्रभावित करने की हर पार्टी काम करती है।
जी
और निश्चित रूप से अगर कोई भी उस तरह का मुद्दा है जो जहां पे लगता है कि ये जनहित के लिए है, तो निश्चित रूप से भारतीय जनता पार्टी दो कदम आगे बढ़ के उस मुद्दे को विचार जरूर करेगी और उसको भी लागू करने की कोशिश करेगी। इतिहास गवाह है, हमने बहुत सारे मुद्दों पे जो है जनहित में फैसले लिए हैं। तो अगर इस तरह के जो मामले हैं जहाँ पे जातीय जनगणना की बात हो रही है, तो निश्चित रूप से ये आगे विषय है और हम अभी तो शुरुआत है ना, ये सब, ये तो अभी शुरुआत है, आगे हम करेंगे। निश्चित रूप से अगर इस तरह की परिस्थिति आएगी तो हम जरूर जातीय जनगणना से हम विरोध तो कर नहीं रहे, लेकिन कहीं ना कहीं मेरा प्रश्न, सीधा सवाल कांग्रेस पार्टी से है कि आप भैया इतने सालों तक सत्ता में रहे, आपने क्यों नहीं जातीय जनगणना कराई?
ठीक है रत्नाकर भाई, अब ये प्रश्न उचित नहीं, अब आप भी ठीक ठाक सत्ता में रह लिए, अब छोड़ो।
आपने अरे कुछ प्रश्न तो पूछना बनता है ना, प्रश्न तो पूछना बनता है। आज आप चिल्ला रहे हैं हर मंच से जातीय जनगणना, जातीय जनगणना। आप इतने सालों तक रहे सत्ता में, जातीय जनगणना करा करके और फायदा पहुंचा देना चाहिए, लेकिन आप इतने सालों में यही नारा दिए ना, जाति पे ना पात पे, वोट लगेगा हाथ पे, तो आज उस परिपाटी को आप बदल करके जाति जनगणना का मुद्दा लेकर सामने आते हैं।
ठीक ठीक है रत्नाकर भाई, ठीक है, समय कम है, समय कम है।
तो
एक तार्किक बात अशोक यादव जी ने कही, उस पर मुझे एक बात ज़रूर कहनी है कि नौवीं सूची में डाल देते, अनुसूची में डाल देते संविधान की, ताकि न्यायिक समीक्षा से परे हो जाता बिहार का गणना। नहीं, मैं उस बात से सहमत नहीं कि नहीं डाले। गिनती मांग ले रहे हो ना, प्लेन पेपर पर गिनती आ जाए तो भी हम मुख्यमंत्री हम समझ लेंगे हमको कहाँ विकास करना है। अनुसूची क्या करेंगे उसमें, अजब तमाशा है। अनुसूची की क्या मतलब, मान मैं मुख्यमंत्री हूं, मुझे पता लग गया कि भाई इस जातियों की स्थिति ये है, बात खत्म हो गई। उसके बाद मैंने मोबाइल में सेव कर लिया, उसी हिसाब से नीतियां बन जाएंगी। क्या समस्या है उसको सुप्रीम कोर्ट कैसे रोक लेगा? चीजों को उलझाइए नहीं।
कांग्रेस दलितों के पक्ष में है, पिछड़ों के पक्ष में है, ये स्थापित करने के लिए अभी कांग्रेस को माइल्स टू गो वाली स्थिति है। गांधी परिवार को बहुत दूर तक जाना होगा, तब इस देश का दलित और पिछड़ा इस बात को महसूस करेगा। भारत की राजनीतिक पिछले 50 वर्ष की राजनीति को ध्यान से देखिए, ये देवीलाल, ये मुलायम सिंह, ये शरद यादव, ये लालू प्रसाद यादव, ये नीतीश कुमार, ये सब लोग, mayawati, कांशीराम, ये सब लोग कांग्रेस से दलित और पिछड़ों का जो मोह भंग हुआ उसी से उपजे ना। इसलिए कांग्रेस अभी मैं नहीं मानता कि दलितों और पिछड़ों की स्वाभाविक पार्टी हो गई, नहीं, मैं ऐसा नहीं मानता। उत्तर प्रदेश में पिछड़ों को की गोलबंदी akhilesh yadav के इर्द गिर्द हो सकती है, लेकिन वो प्रमोद तिवारी को और सलमान खुर्शीद को पिछड़ों का नेता नहीं मानेंगे ना। इसलिए कांग्रेस को अभी और कुर्बानियां देनी होंगी ये स्थापित करने के लिए कि नहीं अब हम बदल गए। वाणी नहीं, कर्म से बदलना होगा, कर्म से। वाणी से बदलना होता तो सभी लोग आज जो अच्छा बोलना जानते हैं वो सब बदल गए होते। नहीं। दूसरी बात मैं भारतीय जनता पार्टी के लिए भी कहूंगा, लड़के के लिए प्रस्ताव आया लड़के की शादी का, तो रत्नाकर जी सुनिएगा, है। अब लड़के की अम्मा ने लड़के के बाबूजी से पूछा, सुजाता जी आप ही सुनिए, बड़ा रोचक है। वो लड़के के बाबूजी से पूछा कि भाई बताओ शुक्ला जी की बिटिया पसंद है, कर ले शादी, हाँ बोल दे। बोले मेरा कोई विरोध नहीं है। वो कहे विरोध नहीं है, सीधे बोलो ना, हाँ करें कि नहीं करें, नहीं बाद में हमारी जान खाओगे। बोले नहीं मेरा कोई विरोध नहीं, देख लो क्या अगर ठीक चले, घर मिल के चले भविष्य में तो देख लो, बाकी तो। अब इस बात का क्या अर्थ निकालें? देश चाहता है ये कहिए कि शुक्ला जी की बिटिया से शादी करनी है कि नहीं करनी है। रत्नाकर जी समझ गए ना? ढेर बुद्धिमानी से आदमी थरूर हो सकता है, राजनेता नहीं हो सकता है, ध्यान रखिएगा। क्या थरूर हो जाएगा लेकिन मुलायम सिंह नहीं हो सकता, ये जान ली, कल्याण सिंह नहीं हो सकता। वो जहां जाएगा उसकी फोटो खिंचाने वाले लोग रहेंगे, लेकिन भारत की समाज की नब्ज नहीं समझ पाएगा। और कहा जा रहा है कि जी रत्नाकर जी ने भी इस बात को कहा कि हम विरोध में नहीं, ठीक है, लेकिन आपके पार्टी में भी प्रभु कृपा से कुछ ऐसे वाकशूर हैं जो समय समय पे पलीता लगाते रहते हैं पूरी शिद्दत से। नहीं, अभी जो आपकी वो तेजस्वी महिला सांसद है कंगना रनौत, क्या उसने कहा था ना कि जात जनगणना कतई नहीं होनी चाहिए, हम इसके खिलाफ हैं। क्या उनको करानी जातिगत जनगणना? नहीं ना, उनके आदेश से होनी है नहीं ना। वो अपना सिनेमा देखे, अपना क्षेत्र मंडी देखे, नहीं। अब उनका बयान लेके अगर अशोक यादव आपको घेरेंगे तो कौन रोक लेगा? सुजाता जी समझिएगा, गंभीर बात कह रहा हूं। चार लोगों ने कहा था कि 400 सीट क्यों चाहिए, वो चारों बड़े नेता नहीं, निहायत छोटे लोग थे क्या, लेकिन भाजपा को तो ले डूबे है ना। आपकी तो लंका लगा दी ना उन चारों ने, वो हारे जीते छोड़िए। akhilesh yadav, राहुल गांधी, जितने भी लोग थे, वो ममता बनर्जी, उन्हीं चार का कोटेशन लेके दौड़े। और बार बार एक बात और कही जाती है रत्नाकर जी कि विपक्ष ने नैरेटिव मतलब दुष्प्रचार किया, गलत नैरेटिव कर दिया। मैं मान लेता हूं कि त्रिपाठी जी, अशोक यादव ने बहुत ही दुष्प्रचार, गंदा दुष्प्रचार किया, लेकिन मेरा आपसे सवाल जरूर रहेगा जीवन भर कि आप उस वक्त सो रहे थे कि लूडो खेल रहे थे? आपको भी पता था चुनाव चल रहा है, नहीं? तो जब ये गलत नैरेटिव बना रहे थे तो आप सही नैरेटिव बनाने मैदान में क्यों नहीं हुए? आपके पास तो पन्ना प्रमुख है, बूथ प्रमुख थे, आप नैरेटिव क्यों नहीं तोड़ पाए? इस तर्क नहीं। जाति की गणना, मैं राजीव गांधी के भी उस वक्तव्य से सहमत नहीं हुआ, तब भी, आज भी नहीं। मैं ऐसे सब लोगों से असहमत हूं पूरी तरह सुजाता जी, विनम्रता के साथ, जो ये प्रचार करने की कोशिश करते हैं दबी जुबान से और चाहे खुल्लम खुल्ला कि नहीं जाति की गिनती का मतलब देश जातियों में खंड खंड हो जाएगा। नहीं, ये मूर्खतापूर्ण प्रपंच है, नहीं, स्वीकार नहीं। मैंने उदाहरण दिया, हिंदुस्तान में गांव में सबको पास ही आंकड़ा है, गांव में आज भी एक रास्ता है, एकात्मता है, सामाजिकता है, दुख सुख में खड़े होते हैं लोग। त्रिपाठी जी गलत कह रहा हूं क्या? दिल्ली मुंबई का आदमी एक दूसरे के दुख सुख में खड़ा होना हो, लेकिन गांव का आदमी खड़ा हो रहा है। वहां तो जाति उपजाति गोत्र तक आइडेंटिफाइड है। अशोक जी गलत तो नहीं कह रहा? सबको पता है, फिर भी आना जाना खाना सब है एक साथ। शहर में नहीं है जाति पहचान नहीं है इतनी प्रखर जितनी गांव में, फिर शहर में क्या एकात्मता है? नहीं ना। एकजुटता है? नहीं ना। सारा मारामारी तो शहर में ही है। इसलिए ये तर्क फिजूल है। और जब आप ये कहते हो कि नहीं देश को जातियों में तोड़ने छोड़ने खोड़ने की षड्यंत्र साजिश और कड़े कड़े शब्द लाते हो, तो पिछड़े और दलित के मन में कहीं ये बात भी आती होगी कि मेरी गिनती पर ऐतराज क्यों?
मेरी गिनती पर इतना बड़ा ऐतराज। कितने इस देश में धीमर कितने हैं, निषाद कितने हैं, मल्लाह कितने हैं, केवट कितने हैं, ये पता लग जाएगा तो क्या समस्या हो जाएगी। मैं आज तक ये नहीं समझ पाया। बड़े बड़े विद्वान लोग हैं, वो कहते हैं नहीं नहीं देखिए राजीव जी ने यही तर्क शुरू किया था। उन्होंने उदाहरण दिया था कि अंग्रेजों ने डिवाइड एंड रूल की जो पॉलिसी लागू की थी वो विश्वनाथ प्रताप लेके आए हैं, ये जातियों में बांटना चाहते समाज को। ये तर्क थेतर है, बेकार है। मैं इस बात से सहमत नहीं हो सकता। हम अपने घर के लोगों की पहचान की गिनती कर लें, क्या जाति इस देश की पहचान नहीं में का हिस्सा नहीं है? है। क्या जात हमारी शादी ब्याह रिश्ते नातों के बीच का विषय नहीं है? है। फिर उसको नकारना क्यों चाहते हैं? एक बात ध्यान रखिए, इस देश में आप धर्म बदल सकते हैं कानूनन, जाति नहीं। जाति धर्म से बड़ी सच्चाई है सुजाता जी। भारत के लोक जीवन में धर्म से बड़ी सच्चाई जाति है, उसकी व्याप्ति ज्यादा है। इसलिए ये इसको कोई बहुत अनर्थकारी चीज मानना कि जात की गिनती, ओ राम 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 राम, ये देश विरोधी काम हो गया, नहीं, ये देश हित का काम है। किसी भी समाज में गिनती हो जाए ये कोई गलत बात है क्या? और इसके लिए इतना राजनीतिक उधम क्यों होना चाहिए? भारतीय जनता पार्टी को लिए मुझे लगता है कि चूंकि वो सरकार में है इसलिए उसको आज नहीं तो कल स्पष्ट बोलना होगा, हाँ या ना। ये नहीं नहीं गुड्डू की शादी कहीं भी कर लो, मुझे क्या है, मुझे कोई विरोध नहीं, ये भाव नहीं चलेगा। नहीं, आपको एक लाइन लेनी होगी, आप इसके पक्ष में हैं, आप इसके विपक्ष में हैं। अब बीच का रास्ता नहीं कि पक्ष वाले मिले तो इधर झुक गए, विपक्ष वाले उधर। भाजपा सबसे बड़ी पार्टी है देश की, सत्ता में है, इसलिए उसकी जिम्मेदारी ज्यादा है कि वो देश को ये बताए कि वो इस सबसे सेंसिटिव मुद्दे पर कहां खड़ी है, इस तरफ या उस तरफ। धन्यवाद।